गुड बॉर्णिंग डियर स्टुडेंट्स सौरफ सर की ऑनलाइन इंग्लिस की क्लास में आप सभी का स्वागत है आज हम क्लास नाइन्थ में जो आपकी पोएम है A Legend of the Northland जो की फोबे कैरी के द्वारा लिखी गई है इसका हिंदी नुवाद करेंगे तो सबसे पहले about the poet जान लेते हैं अर्थात फोबे कैरी के बारे में जानते हैं फोबे कैरी वाज एन अमेरिकन पोएट फोबे कैरी एक अमेरिकी कवित्त्री थी शीवाज बार्न आन 4 सेप्टेमबर 1824 इन माउंट हेल्दी ओहियो उनका जन्म चार सितंबर 1824 को माउंट हेल्दी ओहियो राज में हुआ था शीवाज दा यंगर सिस्टर आफ एलिस कैरी वो एलिस कैरी की छोटी बहन थी वो आज कंसिडेंटली आलसे पेवयट जो की वो भी एक कवित्त्री थी दा सिस्टर्स को प्रब्लिस्ट पोयम इन 1849 उन दोनों बहनों की जो साथ में जो कविता थी वो ठारा सो उन्चास में प्रकाशित हुई बहने लेटर सेपरेटली और बाद में वो दोनों अलग हो गई बोट दा सिस्टर्स डाइड इन 1871 दोनों बहने अठाः सो एकत्र में ही मर गई या स्वर्गवासी हो गई अप्टर देर डेट जोईंट एंथोलोजीज अप्सिस्टर्स आप्टर दा देयर डेथ जॉइन टेस्थोलोजिस अप देशिस्टर्स अनपब्लिष्ट पोएम वर कमपाइड उसके बाद उनकी जो अनपब्लिष्ट पोएम थी दा डेथ जॉइन अन्थोलोग उसको प्रकाशित किया लिया पोएम आफ फेथ पोएम एंड पैरोडीज होप एंड लव एटी सी आर समाप फोबे केरी जवर्क फोबे डाइड ऑन 31 जुलाई 1871 फोबे अठारा सो इकत्तर इस्वी में 31 जुलाई अठारा सो इकत्तर इस्वी में उनका देहावशान हो गया 해야 about the poem देखते हैं the illusion of the north land is a bellard the the plains of the northland की जोई कविता है यह bellard है A bellard is a poem with sword strains«rich service »,れる कहाँद गाओद जो होती है छोटे छोटे है ना those teenage scholarship qui poem होती है which tells a popular story जो की एक लोग पर यह कहानी बताती है In this poem There is a selfish woman who does not want to give even a little food to a faint and hungry scent who in anger curses her to become a wood picker तो इसमें कहानी क्या है कि in this poem there is a selfish woman एक स्वार्थी आउरत होती है who does not want to give even a little food जो कि अपना जरा साभी भोजन नहीं देना चाहती to a faint and hungry scent एक भूखे और दुलबर संत को who is anger curses her to become a wood picker who is anger curses संत को गुशा जाती है to become a wood picker और वहाँ उसको wood picker बना देता है ताट कट फोडबा बना देता है does she turn into one or what happens to let's read does she turn into one क्या वो वापस अपने रूप में आपाती है what happens क्या होता है let's read आओ पढ़े तो देखिए लिखा है away away in the north land where the hearts of the day are few and the nights are so long in winter that they cannot sleep them through away away दूर दूर in the north land north land में where the hearts of the day are few where मने जहां the hearts of the day जो दिन के घंटे होते हैं are few वो बहुत कम होते हैं and the nights are so long in winter और जो राते होती हैं वो बहुत लंबी होती है that they cannot sleep them through और इतनी लंबी सर्दियों में राते होती हैं कि पूरी रात वहां पर कोई भी नहीं सो सकता अपने यहां भी देखिए ठंडी में क्या होती हैं बड़ी बड़ी राते हो जाती हैं तो क्या आप क्या पूरी रात सोते रहते हैं ऐसा नहीं है उषके बाद लिखा हुआ है कि the where they harness where they harness the swift rendeer to the sledge when it snows and the children look like beard scouts in their यहां पर क्या होती है रेंडियर दोड़ते हैं दा स्विप्ट रेंडियर टो देस्ट रेंडियर की गाड़ी होती है जो रेंडियर के द्वारा चलाई जाती है वो स्लेज नाम की गाड़ी होती है तो रेंडियर स्लेज नाम की गाड़ी को दोड़ाते हैं वेन इट स्नोज बर्फवारी होती है और वहां के जो बच्चे हैं वो लुक्स लाइक वो दिखाई देते हैं लाइक बीयर कप्स भालू के बच्चों के जैसे इन देयर फनी फरी क्लाच क्योंकि वो बड़े ही मजा किया फरी माने फर वाले सफेद फर वाले कपड़े पहने हुए दिखाई पड़ते हैं तो दे टेल देम एक क्यूरियस स्टोरी वो मुझको एक क्यूरियस माने उच्चुकता उच्चुकता बढ़ाने वाली कहानी सुनाते हैं I don't believe this true मुझे विश्वास नहीं है कि या सच है या जूट and yet you may learn a lesson लेकिन फिर भी तुमको इससे सिच्चा ग्रहर करनी चाहिए if I tell the tale to you यदि मैं तुमको या मैं आपको कहानी सुनाता हूँ Once एक बार की बात है When the good saint Peter lived in the words below and worked about in a preaching just as he did Did you know Once एक बार की बात है When the good saint Peter जब जो अच्छे saint जिनका नाम पीटर था lived in the word below जो की संसार में रहा करते थे and worked about it preaching और संसार में उपदेश देने के लिए worked about घूमा करते थे just as he did you know जैसे जैसे वे ये सब काम किया करते थे He came to the door of a cottage in traveling round the earth where a little woman was making cakes and baking them on the earth He came to the door of a cottage He came वो पहुंच गया आये to the door of a cottage एक जोपड़ी एक कुटिया पर in traveling round the earth जब वे प्रत्वी का भ्रमन कर रहे थे तो प्रत्वी का भ्रमन करते हुए वे एक कुटिया की ओ रहा है where a little woman was making cakes जहां पर छोटे कद वाली मतलब उसकी इस्तरी केक नहीं होगी ज़्यादा जहां पर एक छोटे कद वाली इस्तरी केक बना रही थी and baking them on the hearth हर्थ माने होती है भठी और उन्हें भठी में सेंक रही थी and being spent with fasting for the day was almost done he asked her from her to store of cakes to give him a single one and being spent with fasting एक कमजोर होने के कारण कमजोर अफास्ट मने क्या होता है उपवास वो भूखे रहते थे रिस्मुनी जो है ज्यादा उपवास ही करते हैं तो उपवास होने के कारण वे कमजोर लग रहे थे for the day was almost done क्योंकि जो दिन था वो लगबग समाप्त हो चुका था where little woman was making cakes और वो छोटी इस्तरी जो थी वो केक बना रही थी to give him a single once और उसने अपने केकों के बंडार से एक रोटी देने के लिए एक केक देने के लिए कहा तो उन संत ने उस इस्तरी से वो जो केक बना रही थी उसमें से एक केक देने को कहा so she made a very little cake but at it bakingly she looked at it and thought it seemed to last to give away so she made a very little cake उसने बहुत छोटे छोटे केक बनाये थे but it is bakingly क्योंकि यहाँ बेक माने पकाया जा रहा था she looked at it तो उसने देखा and thought और सोचा it seems too last to go away क्योंकि वो केक तो छोटे थे लेकिन वो इस्तरी लालची थी इसलिए उसे वो केक देने के लिए काफी बड़े लगे तो यह उतना ही बड़ा निकला जितना की पहले वाला था then she took a tiny scrap of duff and rolled and rolled it flat and baked it thin as a buffer but she couldn't part with that then she took a tiny scrap of duff and rolled and rolled it flat और उसे रोल मने क्या होता है बेल ना बेल बेल कर खूब चपटा बना दिया and baked it thin as a wafer और इसे बिलकूल बेफर मने क्या होता है chips या जिसको biscuit कहते है बेफर मने क्या होता है chips तो इसको chips के जैसा या biscuit के जैसा बना दिया but she couldn't part with that लेकिन वहाई से अपने से अलग नहीं कर सकती थी अर्थात उसने संत को ये रोटी नहीं दी for she said my cakes that seems too small when I eat of them myself are you too lost to give away so she put them on the shelf for she said उसने कहा my cakes that seems too small मेरे जो केक हैं वो मुझे देखती हूँ कि वह चोटे हैं when I eat of them myself जब मैं उनको स्वयम खाती हूँ are you too lost to give away अब ये इतने बड़े नहीं हैं कि मैं तुमको दे सकूँ so she put them on the shelf इसलिए उसने उनको अपनी shelf अपनी अलमारी में रख दिया the good Saint Peter grew angry और वो जो भले Saint Peter थे वो नाराज हो गए फारिवाज hungry and faint क्योंकि वे भूखे और कमजोर लग रहे थे and severely such a woman और वह जो इस्तरी थी वो निश्चित रूप से वाज आप टू प्रोवोक एसाइंड प्रोवोक मैंने होता भड़काना तो वो जो इस्तरी थी वो निश्चित रूप से एक संथ को भड़का रही थी and he said you are far too selfish उन्होंने कहा कि तुम तो बड़ी स्वार्थी हो to dwell in the human farm तो मानव रूप में रहने के योग नहीं हो to have both wood and shelter तुम्हें भोजन वा शरण नहीं मिलनी चाहिए and fire to keep you warm और गर्म रहने के लिए तुम्हें आग की भियाव शकता नहीं है क्योंकि तुम बहुत स्वार्थी श्तरी हो now you shall build as the birds do अब तुम पच्चों की तरह रहोगी and shall get your scanty food और दिन बार ये रूखा सूखा खाना खाओगी by boring and boring and boring और तुम जो है इससे ठक जाओगी ठक जाओगी और ठक जाओगी all day in the hard dry wood और तुम पूरे दिन उस लकडी में छेद करती रहोगी then she up she went through the chimney never speaking a word तव एक भी सब्द न बोलते हुए chimney के पास उपर चली गई and out of the top flew a wood picker और उपर से एक कट बोडवा पच्ची बन गई all day in far she was changed to a word क्यों की वा पच्ची बन गई थी और तात उसको सेंट पीटर ने क्या बना दिया था कट फोडवा बना दिया था she had a scarlet cap on her head अब उसके सर पर लाल रंग की टोपी थी and that was left the same और वो बिल्कुल ठीक वैसी ही बनी रही बट आल दे रेस्ट आफ अर क्लास बरबंड लेकिन उसके जो कपड़े थे वो सब जल कर काले हो चुके थे black as coal in the flame जैसे की ज्वाला में जलता हुआ क्वेला and every country school boy has seen her in the wood where she lives in trees till this very day boring and boring for food and every country school boy has seen her in the wood where she lives in the trees जहां पर वो पेडों में रहती है till this every day boring and boring for food और वो छिद्र करते हुए पेडों में रहती है और इस तरीके से वो boring and boring जो उबाओ जीवन है उसको बतीत करती है तो आज के लिए बस इतना ही that's all thank you